Hey guys, welcome to travel SG। और इस बार हम आए हैं Bisham cuttack rayagada के पास Maa Markama Temple. आप देख सकते हैं ये मंदिर, यहाँ पे दो मंदिर है, माँ मरकमा और जो कि उनकी बहन है माँ करकमा। दोनों मंदिर आसपास ही साइड में है। आइए मैप में भी एक नज़र डालते हैं यहाँ पे कैसे पहुँचा जाए। अगर आप Google maps use कर रहे हैं तो आपको Bisham katek लिखना होगा, कटक लिखने से नहीं होगा, KATEK लिखना होगा। फिर मैप में आ जाएगा और आप मैप में नेविगेशन करके आसानी से यहाँ पहुँच सकते हैं। और जैसा कि मैप में दिखा रहा है 46 किलोमीटर्स। हालांकि मेरे जाते वक्त जैसा रोड कंडीशन था 1.5 घंटे से ज़्यादा ही लगेगा। हमको तो करीब 2.5 घंटे लग गए थे, क्योंकि रास्ता अभी हाल ही में बहुत ख़राब है। जब तक मैं ये वीडियो बना रहा था जुलाई 10 तारीख था 2019 का। आशा करता हूँ कि दोबारा से ये रास्ता अच्छे से बनाया जाएगा। तो चलिए इस मंदिर के अंदर जाने से पहले जानते हैं इस मंदिर के बारे में कुछ डिटेल्स और हिस्ट्री। ये मंदिर कैसे बना और इसके पीछे कहानी क्या है। तो Maa Markama Temple जो कि rayagada जिले के Bisham cuttack गांव में मौजूद है और ये एक one of tourist interest place है rayagada डिस्ट्रिक्ट के। और it's the only shrine यानी कि शक्तिपीठ है उड़ीसा स्टेट का। और देवी करकमा जो कि माँ मरकमा की बहन मानी जाती है, वो माँ मरकमा मंदिर के बगल में ही है। और कहा जाता है देवी यहाँ पे सालों से पूजा पाती आ रही है, यानी कि सौ सौ सालों से, कई सौ सालों से। हालांकि मंदिर जो अभी ये रिसेंट पास्ट में बनाया गया है, ये जो नया मंदिर देख रहे हैं। और Bisham cuttack में एक जूनियर कॉलेज भी है जो कि माँ मरकमा के नाम पे नामित किया गया है। और टू बी एग्जैक्ट rayagada से ये जगह 46 किलोमीटर डिस्टेंस है। ये Bisham cuttack टाउन के ऊपर ही है। और यहाँ का नियरेस्ट रेलवे स्टेशन है Chatikona रेलवे स्टेशन, जो कि 7 किलोमीटर होगा Bisham cuttack से।
यहाँ पे दशहरा और चैत्र पर्व बहुत धूमधाम से सेलिब्रेट किया जाता है हर साल। और अगर इतिहास की माने तो जो Bisham Cuttack के राजा थे कलाहम्बीर, जो सूर्यवंशी थे, जो Bisham Cuttack में राज कर रहे थे, देवी माँ मरकमा उनकी इष्ट देवी थी, वो राज परिवार के। और उस समय एक प्रथा था ह्यूमन सेक्रीफाइस, यानी कि मनुष्य बलिदान, तो उस समय ये प्रचलित था। फिर जब ब्रिटिश रूल करने आए यहाँ पे अंग्रेजों ने, तब उन्होंने ये रोक दिया था। उसके बाद भैंसों की बलि चढ़ाई जाती थी, कंटिन्यू हुआ था, फिर उसे भी रोक दिया गया था। और उसे रोकने वाले थे रीजनल ऑफिसर श्री गंगाधर मिश्रो। और चंडी पुराण में भी माँ मरकमा का जिक्र है, जो कि सारला दास ने लिखा था। और बाटा अवकाश भी एक है, उसमें भी माँ मरकमा का जिक्र हुआ था, जो कि मट्टा बलराम दास ने लिखा था। और देवी को उत्कलीय माना जाता था, यानी कि ओडिया ऑफ ओडिशा, और पुराण शास्त्र के अनुसार जोगिनी। और कुछ लोग ये भी कहते हैं कि माँ मरकमा ने राजा को युद्ध जीतने के लिए सहायता की थी अपने दुश्मन सैनिकों से। और ये जो मंदिर आप देख रहे हैं ये है माँ करकमा मंदिर। हालांकि इस मंदिर में उनकी कोई मूर्ति नहीं है, सिर्फ उनके पैरों के निशान हैं, यानी कि फुटप्रिंट। और मंदिर के चारों ओर छोटे छोटे मूर्तियां हैं बनाई गई हैं। छोटा सा मंदिर है लेकिन बहुत खूबसूरत है। अब चलिए Maa Markama मंदिर के अंदर चलते हैं। और ये मंदिर के चारों ओर 10 महाविद्या की मूर्तियां रखी गई हैं।
और ये देख सकते हैं माँ की मूर्ति मंदिर के अंदर। और इस मंदिर में माँ के दर्शन करते ही आपके भक्ति भाव जरूर बढ़ेगा। बहुत ही चमत्कार अनुभव पा सकते हैं उधर आप। और जैसे कि मैं बता रहा था, मंदिर के अंदर 10 महाविद्या की मूर्तियां हैं और मंदिर के चारों ओर भी मूर्तियां बनाई गई हैं। और ये ओडिशा का एक बहुत ही प्रत्यक्ष शक्तिपीठ यानी कि शक्ति मंदिर है। और हाल ही में यहाँ पे एक बहुत बड़ा यज्ञ भी हुआ था जिसमें करीब 10,000 लोग शामिल थे और हैदराबाद से गुरुजी भी आए थे। तो अब चलिए नीचे चलते हैं जहाँ पे सालों पहले बलियां चढ़ाई जाती थी। यही है वो जगह।
और ये जो मुंह देख रहे हैं इसके अंदर ही वो बलियां चढ़ाई जाती थी। और यहाँ के पुजारी ने भी ये भी हमें बताया कि इसके अंदर 19 निशाने मौजूद है। हालांकि अंधेरा था, कैमरा भी उतना आया या नहीं मुझे मालूम नहीं चला। और दूर दूर से लोग यहाँ पे मुंडन करने भी आते हैं। अगर आपका कोई मानसिक हो तो आप यहाँ पे अपना बाल चढ़ा सकते हैं। तो जैसे आप देख सकते हैं मंदिर बहुत ही खूबसूरत है। चारों तरफ हरियाली, पेड़ पौधे, दूर दूर पहाड़ दिख रहे हैं। काफ़ी खूबसूरत नज़ारा है ये। अगर आप rayagada टूर करने आए हैं और इस लाइन में आप Chatikona, Devagiri आदि दर्शन करने आते हैं तो यहाँ भी दर्शन करने आ सकते हैं। और यहाँ से कुछ ही दूर पे पाइकपड़ा भी एक गांव है, वहाँ पे भी एक प्रत्यक्ष काली और शिव मंदिर है, वो हम आपको अगले एपिसोड में दिखाएंगे। तो आज के लिए तो बस इतना ही था। मिलते हैं अगली बार एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ अगले एपिसोड में। तब तक के लिए बाय फॉर now.